स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल money Hub पर। जरा सोचिए कैसा लगेगा आपको तब जब आप किसी कंपनी के होल्डर हैं, आपके पास उस कंपनी के कॉइन्स हैं और आपको उसी कंपनी में जॉब भी मिल जाता है।
<laughs> बहुत अच्छा लगेगा।
हम आपको बता दें कि ऐसा सच में हो सकता है क्योंकि Atlantis exchange ने अपने यूज़र्स के लिए job opportunity निकाली है, जॉब वैकेंसीज निकाली है। किस तरह का जॉब है, किस पोस्ट के लिए ये जॉब निकाली गई है और योग्यता क्या है, criteria क्या रखी गई है, क्या आप भी ये जॉब कर सकते हो, यदि हाँ तो कैसे अप्लाई करना है और यदि नहीं कर सकते तो फिर इस अपडेट का हमें क्या फ़ायदा होने वाला है, सब कुछ हम बताएंगे इस video में। उससे पहले हमारे जितने सब्सक्राइबर्स हैं उनको नमस्कार और दिल से सलाम है। I hope आप सब अपने अपने लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे होंगे। और जितने लोगों ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, welcome है आपको। नीचे सब्सक्राइब का बटन प्रेस करके खुद को एनेबल कर लीजिए बिल्कुल मुफ्त में, ताकि समय पर आप तक उचित अपडेट पहुंच सके। चलिए video में आगे बढ़ते हैं और उस अपडेट को दिखाते हैं जो Atlantis exchange ने दिया है। यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर लिखा है Atlantis exchange web three jobs और नीचे उन्होंने जॉब के रिगार्डिंग पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। मैं आपको पढ़ने की तकलीफ नहीं कराऊंगा, मैं खुद पढ़ के सुनाता हूँ आपको। लिखते हैं job opportunities for web three professionals, levels mid senior positions. Limitation है only qualified professionals for the regions of Silicon Valley, California and Seattle, Washington will be considered. Required 3 to 10 years of work experience in any of the following fields: AI, accounting, blockchain, content writing, cryptocurrency, DApp, DeFi, exchange, risk management, VC slash PE, wallet. If you are interested, please don't hesitate to send your resume with a business proposal to info at the rate atlantics dot I O. तो ये था उनका पूरा डिस्क्रिप्शन। पढ़ करके हमें सारे सवालों का जवाब मिल गया है। सबसे पहला जो सवाल था हमारा कि किस चीज़ का जॉब है, तो जॉब है वेब थ्री प्रोफेशनल्स के लिए। Atlantis exchange को वेब थ्री प्रोफेशनल्स चाहिए अभी। जॉब का लेवल क्या है, मिड सीनियर पोजीशन। क्या कोई एक्सपीरियंस चाहिए? तो हाँ, 3 से 10 साल का एक्सपीरियंस चाहिए। किस फील्ड में एक्सपीरियंस चाहिए? 11 फील्ड उन्होंने बताए हुए हैं। एआई यानी artificial intelligence, accounting, blockchain, content writing, crypto currency, D A D F I, exchange, risk management, V C slash P E या वॉलेट। इन 11 फील्ड में से किसी भी एक फील्ड में 3 से 10 साल का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। इनमें से किसी भी फील्ड में यदि आपको एक्सपीरियंस है और आप इंटरेस्टेड हैं जॉब के लिए, तो बिना शर्माए बिना हिचकिचाए आप उनको अपना रिज्यूम भेज सकते हैं। उन्होंने अपना ईमेल एड्रेस दे दिया है। लेकिन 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 रुक जाइए, इन्होंने इस जॉब के लिए कुछ लिमिटेशंस भी लगाए हैं जो इन्होंने ऊपर ही मेंशन कर दिया है। इन्होंने जो लिमिटेशंस लगा दिया है भैया, यहीं पर हम छट जाते हैं, यहीं पर हमारा काम ख़त्म हो जाता है। लिमिटेशंस में वो कहते हैं कि केवल सिलिकॉन वैली, कैलिफोर्निया, सिएटल और वाशिंगटन क्षेत्रों के प्रोफेशनल्स पर विचार किया जाएगा। फिर भी यदि कोई धुरंधर है हमारे सब्सक्राइबर्स में से जो इन सारे criteria को पूरा करता है तो वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं यस I am. हम सब उसका थोबड़ा ज़रूर देखना चाहेंगे। जोक्स अपार्ट, ये जॉब तो हमारे हाथ से निकल गई, तो फिर हमें इस अपडेट से क्या फ़ायदा? भाई साहब, इनडायरेक्टली फ़ायदा तो है, क्योंकि जो कंपनी जॉब निकाल रही है, हम और आप उस कंपनी के होल्डर हैं। हमारे और आपके लिए भी ये अच्छी खबर है क्योंकि कंपनी भर्तियां निकाल रही हैं जिससे वर्कलोड कम होगा, कंपनी में एम्प्लॉयज़ होंगे तो काम जो है वो जल्दी होगा। जैसे केवाईसी का काम अभी भी बहुत सारा पेंडिंग पड़ा हुआ है, वो सब काम जल्दी होंगे और सिस्टम जो अभी तक फुल्ली अपग्रेडेड नहीं हुआ है वो सारे काम जल्दी से जल्दी हो पाएंगे। अभी तक ऐप लॉन्च नहीं हुआ है तो ये सब चीज़ें हो पाएंगी और जल्दी से जल्दी हमें withdraw मिल पाएगा। और एक पॉजिटिव वाइब भी आती है, कंपनी पर एक ट्रस्ट बिल्ड होता है, जहां बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये स्कैम है, फ्रॉड है, लेकिन यहाँ कंपनी अपने ही एम्प्लॉयज़ के बीच में से अपने कंपनी में लोगों को एम्प्लॉय बना रही है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। जैसा कि Atlantis exchange ने अपने पिछले अपडेट में बताया था कि डेढ़ लाख एटलांटिस मेंबर्स का केवाईसी सक्सेसफुली वेरीफाइड हो चुका है, लेकिन अभी भी लाखों ऐसे मेंबर्स हैं जिनका केवाईसी अभी तक वेरीफाइड नहीं हुआ है। डेढ़ लाख का हो गया है और अभी लाखों लोग वेटिंग में हैं। इसका मतलब ये है कि Atlantis exchange के यूज़र्स बहुत ज़्यादा हैं और कंपनी अभी और नए एम्प्लॉयज़ को हायर कर रही है। इसका मतलब कि प्रोजेक्ट बहुत बड़ा होने वाला है। और इस बात पर जोर देते हुए Atlantis exchange ने कई बार कहा है कि हमारा प्रोजेक्ट बड़ा है और बड़े प्रोजेक्ट पर समय भी लगता है। इसी अपडेट के साथ Atlantis exchange ने एक और अपडेट दिया है जहां पर उन्होंने यूज़र्स को अपने यूज़र्स को thanks कहा है। लेकिन क्यों? क्योंकि Atlantis exchange के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर तीस हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए हैं। उन्होंने अपने यूज़र्स को कहा है धन्यवाद आपके प्यार, सपोर्ट और सब्र के लिए, और अपने यूज़र्स को प्रोत्साहित करते हुए कहते हैं कि we encourage you to continue to support the project as we get to the top. तो यही दो अपडेट्स थे। अपने राय और सवाल नीचे हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप सब जानते हो कि आप सबके कमेंट्स का रिप्लाई आप सबों को मिलता है। video पर आपका एक लाइक चाहिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना तो बिल्कुल भी ना जाए। मिलते हैं इसी तरह की एक नई video के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल। Take care.